Hello everyone, this is Puru JANUTHARIA. ये है ग्लैंड पार्ट थ्री, ठीक है। इसको अपना कराने का पर्सपेक्टिव है DSSSB natural science TGT, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ऑलरेडी दो वीडियोस मैं अपने चैनल पर डाल चुका हूँ, ये तीसरी वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Thyroid gland, it is located in throat. तो ये जो होती है वो गले में स्थित होती है हमारे में, ठीक है। श्वास नली जो ट्रैकिया के दोनों ओर लैरिंग्स के नीचे होती है, एच आकार की द्विपालित ग्रंथि है, ठीक है। शेप कैसी इसकी? एच, ठीक है, एच आकार की है ये, ठीक है, द्विपालित है, ठीक है, और ये लैरिंग्स के नीचे होती है, ठीक है, ट्रैकिया के दोनों ओर, ठीक है। तो ये ट्रैकिया के दोनों ओर लैरिंग्स के जस्ट नीचे एच शेप की और द्विपालित ग्रंथि है, ठीक है। इस ग्रंथि की अगर वजन की बात की जाए तो करीबन इसका 25 से 30 ग्राम होता है, ठीक है। Iodine is essential for thyroid gland, ठीक है। तो थायराइड ग्रंथि जो होती है उसके लिए आयोडीन बहुत आवश्यक है, अति आवश्यक, ठीक है। नमक में आयोडीन इसीलिए मिला जाता है इस थायराइड ग्लैंड की वजह से, ठीक है, आयोडीन युक्त नमक, ठीक है। Thyroid gland produce two hormones. Thyroid gland जो होती है वो दो हार्मोन प्रोड्यूस करती है, ठीक है। पहला हो गया ट्राई आयोडो थायरोनाइन, ठीक है, टी थ्री, टी थ्री के नाम से T three T S H वगैरह करवा देना, मतलब मोस्टली जांचें वगैरह होती है तो इसी की, ठीक है। Tri iodothyronine, it contain three atoms of iodine. ये क्या करती है, आयोडीन के तीन आइटम रखती है, ठीक है। टी थ्री क्या करती है, आयोडीन के तीन एटम्स रखती है। T three is biologically active, ठीक है। टी थ्री जो होती है वो बायोलॉजिकली एक्टिव होती है and control the activity of all the cells, ठीक है। और जितनी भी सेल्स होती है हमारी बॉडी में उन सबको कंट्रोल करती है या उनकी एक्टिविटी को कंट्रोल करती है, ठीक है। T three is derived from T four, T three जो होती है वो टी फोर से आती है, ठीक है। It regulate the speed with which your body cells work, ठीक है। ये, अ, जो है स्पीड को रेगुलेट करती है कि हमारी जो सेल वर्क करती है ना हमारी बॉडी में उसको। अगला है टी फोर टेट्रा आयोडोथायरोनिन या थायरोक्सिन, ठीक है, या तो हो गया टेट्रा आयोडोथायरोनिन या फिर थायरोक्सिन बोला जाता है। It contains four atom of iodine, ठीक है। इसमें क्या है, चार एटम होते हैं आयोडीन के और टी फोर से टी थ्री डिराइव होती है, ठीक है। ये दिखा रहा है T four to T three. अब आगे देखते हैं कि हाइपोथायरॉयडिज्म, ठीक है, किसे कहा जाता है, तो अंडर एक्टिव थायराइड, ठीक है, it is most common disorder, ठीक है, सबसे ज्यादा डिसऑर्डर है पाए जाने वाला, ठीक है, मोस्ट कॉमन, मोस्टली पाया जाता है, ठीक है। Not enough thyroxine is produced for body's need, मतलब प्रॉपर मात्रा में थायरोक्सिन प्रोड्यूस नहीं होता है जितनी बॉडी को जरूरत होती है, तो इसे हाइपोथायरॉयडिज्म कहा जाता है।
सिम्टम्स की बात की जाए तो टायर्डनेस, ठीक है, feeling cold, weight gain, depression, ठीक है। तो चार मोस्टली इसके सिम्टम्स हो गए। टायर्डनेस हो गया, ठीक है, थकान, फीलिंग कोल्ड, ठीक है, ठंडी का लगना, वेट गेन, वजन का बढ़ना और depression. Hyperthyroidism, over active thyroid, मतलब ज़्यादा एक्टिव हो गया थायराइड। इसमें क्या है, अंडर एक्टिव है, कम एक्टिव है, इसमें ओवर एक्टिव, ज़्यादा एक्टिव हो गया, ठीक है। Too much thyroxine is produced for the body's need, मतलब बॉडी को जितनी जरूरत होती है उससे ज़्यादा जो है वो थायरोक्सिन प्रोड्यूस होती है। अब थायरोक्सिन के ज़्यादा प्रोड्यूस होने से क्या हो गया, हाइपरथायरॉयडिज्म हो गया। इसमें क्या होता है, वेट लॉस होता है पहली बात तो, ठीक है, मतलब वजन का घटना, हीट इंटॉलरेंस होगा, ठीक है, वो वेट लॉस हो गया, हीट इंटॉलरेंस हो गया, एंजाइटी हो गई, ठीक है, ये इसके मेन लक्षण हो गए हाइपरथायरॉयडिज्म में। Thyroid takes iodine from out diet, our diet, sorry our diet के सेंस नमक के थ्रू वगैरह, ठीक है। थायराइड जो है वो आयोडीन लेती है, कहाँ से लेगी, बाहर से, हमारे भोजन से लेगी, ठीक है। Combine with amino acid thyroxine, ठीक है, कंबाइन किससे होगी, अमीनो एसिड से, थायरोसिन, ठीक है। Convert it into T three and T four, ठीक है। थायराइड ग्लैंड क्या करेगी, आयोडीन लेगी बाहर से, अमीनो एसिड कम, मतलब इसके कंबाइन से क्या होगा, आयोडीन के कंबाइन से क्या होगा, अमीनो एसिड बनेगा थायरोक्सिन, ठीक है। Convert it thyroxine, convert into it into कितना होगा, T three and T four में हो जाएगा। T four is produced directly from thyroid gland, ठीक है। टी फोर जो होता है वो थायराइड ग्लैंड से डायरेक्टली प्रोड्यूस होता है and about eighty percent of T T three is formed by removal of one iodine atom from T four. बिल्कुल सही बात है, टी फोर में फोर एटम होते हैं, एक एटम जैसे रिलीज होता है तो एक टी थ्री बन जाता है, मोस्टली एटी परसेंट जो है वो इसी प्रकार, ठीक है। अ प्रोसेस कॉल्ड डीआयोडीनेशन, ठीक है, ये प्रोसेस क्या कहलाती है, डीआयोडीनेशन। डीआयोडीनेशन मतलब टी फोर से टी थ्री रह गया, फोर आयोडीन से थ्री आयोडीन रह गया, एक आयोडीन कम हो गया, तो deiodination. This occurs in liver and kidney, ठीक है। ये जो प्रोसेस होती है वो कहाँ पर होती है, लीवर और किडनी में होती है, ठीक है। एक बार फिर से देख लेते हैं, टी फोर जो होता है वो डायरेक्टली प्रोड्यूस होता है किससे, थायराइड ग्लैंड से, ठीक है। And about eighty percent of T three, मतलब लगभग अस्सी परसेंट टी थ्री जो है वो formed by removal of one iodine, मतलब टी फोर में फोर आयोडीन पाया जा रहा है, उसमें से एक आयोडीन रिमूव हो जाएगा तो टी थ्री बनेगा। एटी परसेंट ऐसे ही होता है मोस्टली, ठीक है। Process called deiodination, this occurs in liver and kidney, okay.